नमस्कार, मैं मान्सिशनमा PNL 24 में आप सब का स्वागत करती हूँ यह जो समय चल रहा है, इसे हम त्योहारों का सीजन भी कह सकते हैं जैसे कि आप सब को पता है कि भारत में भिन-भिन प्रकार की त्योहार मनाए जाते हैं उनमें से सबसे महत्वपून दिपावली भी है दिपावली मतलब दीपो करतीवार, दीपो से हमारा मतलब रोशनी, खुशी, उट्सा से होता है जैसे कि आपको पता है, इस दिन मालक्षमी का पूजन किया जाता है तता हूँ उनका जन्मोट सब भी मनाया जाता है इस दिन श्रीराम चंद्र जी 14 वर्ष का बनवाज पिता कर आयोध्य वापिस लोटे थे उनके आने की खुशी में लोगों ने घी के दीपक जलाकर उनका स्वागत किया था उसी प्रता को हम आज भी मनाते हुए आ रहे हैं हम इस समय भी घी के दीपक जलाकर श्रीराम चंद्र जी का उसी खुशी उल्लास के साथ उनका स्वागत करते है जैसे कि आप सबको पता है कि COVID-19 के चलते पिछले दो साल से यह तोहार बहुत फीका पड़ चुका था इस तोहार में कोई रंग नहीं रह गया था पर इस साल बजारों में लोगों की भारी भीड देखत कर ऐसा लग रहा है जैसे कि इस तोहार जान आ चुकी है मिठाईयों के दुकान पर भारी भीड देखकर आप समझी सकते हैं कि लोगों के अंदर क्या खुशी जलक रही है उनके चेहरे पर की खुशी को आप समझ सकते हैं दिपावली के तोहार की अच्छाईयां हैं तो कुछ बुराईयां भी हैं इस तोहार में कई लोग मिलावट की मिठाईयां इत्यादी समान बेचते हैं जैसे कि बजारों में आपको रंग बिरंगी मिठाईयां देखने को मिलती हैं उनमें रंग बिरंगे कलर मिलाये जाते हैं जो आपकी सेहत के लिए बहुत हानिकारक होते हैं आप उनको अवाइट करके ड्राइफ रूट्स जैसे समान भी खरीद कर लोगों को भेट दे सकते हैं मुझे आशा है कि आपने मेरी बात को बहुत अच्छे समझा होगा इसी कबर के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ मानसी शर्मा फिर दुबारा मुलाकात होगी एक नई कबर के साथ आप देख रहे थे PNL 24